Hello friends, welcome to Manzil. आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ Canada study visa को लेकर। सो जो बच्चे Canada जाना चाहते हैं या ऑलरेडी जिनका एआईपी आ चुका है, तो ये वीडियो बड़े ध्यान से देखना। सो, आज के इस वीडियो में मैं एक लेके आई हूँ नया अपडेट जो कि रिसेंट आया है कि जिन बच्चों की पहले सबसे पहले कंग्रेचुलेशन उन बच्चों के जिनकी टू वे प्रोसेसिंग के थ्रू जो पासपोर्ट है वो लग रहे हैं और उनका ट्रैवल जो है पॉसिबल हो गया है। ट्रैवल को लेकर मैं बात करना चाहूँगी कि अभी जो है वो ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस काफ़ी कम है, पहले बहुत ज़्यादा थी बट अब बहुत मिनिमाइज़ होती जा रही हैं। पहले इन्होंने फेसेस में शुरू कर दिया था, पर जब से टू फेसेस सिस्टम शुरू हुआ है, कुरियर सिस्टम शुरू हुआ है, इन्होंने काफ़ी बच्चों को लेकर इन बल्क बच्चों को अलाउ कर दिया है Canada के लिए ट्रैवल करने के लिए। वो अलग बात है कि अभी रिसेंट बात हुई है कि Canada की विनीपेग में लॉकडाउन लग चुका है, जिसकी वजह से काफ़ी स्टूडेंट्स जो विनीपेग जाना चाहते थे अभी थोड़े से मायूस हो चुके हैं। सो आपको मैं यही कहना चाहूँगी कि मायूस होने की कोई बात नहीं है। अगर इंडिया में इतना सारा सोल्यूशंस हो चुका है जो कि Canada की गवर्नमेंट के थ्रू ही हुआ है, तो Canada अपने ही कंट्री में इसका सोल्यूशन ज़रूर निकालेगी। सो, जिन बच्चों के ए I P आए थे और उसके बाद जिनके वीज़ा स्टैंपिंग आ गए थे, उनके हार्टली कंग्रेचुलेशंस। बट जिन्होंने अभी ट्रैवल करना है या जिनका टू वे पासपोर्ट वैलिड हो चुका है, उनकी फ़्लाइट्स वगैरह सब बुक हो चुकी हैं और 21st November या 21st November के बाद जो ट्रैवल करने वाले हैं उनके लिए मैं कुछ बातें आज कहना चाहूँगी, वो अपने ध्यान में रखें ट्रैवल के दौरान, जो कि न्यू अपडेट के अंदर आए हैं। सो, उनके लिए ये है कि आ, उन्होंने एडवर्सरी निकाली है, Canada गवर्नमेंट ने एक एडवर्सरी निकाली है अपने हेल्थ सिस्टम को लेकर, जिसको मैं कहूँगी कि वो अपने हेल्थ सिस्टम को मेयर कर रहे हैं। तो उन्होंने कुछ गाइडलाइंस निकाली हैं, तो वो गाइडलाइंस उन बच्चों को सुनना बहुत ज़रूरी है जो ट्रैवल करने वाले हैं within the end of this month और उसके बाद। सो, सबसे पहले उन्होंने ये कहा है जिनकी टिकट्स हो चुकी हैं, आपके मोबाइल में एक ऐप होना चाहिए जिस ऐप का नाम है अराइव कैन. ये ऐप आपको एंड्रॉयड में भी मिलेगा और आईओएस में भी मिलेगा। अगर आप जाने वाले हैं तो इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। I don't know कि आपके कंसल्टेंट ने इसके बारे में बताया है या नहीं बताया है। अब ये ऐप क्यों चाहिए? ये ऐप Canada ने आपकी अपडेशन आपके थ्रू उनको देने के लिए एक छोटा सा प्रोग्राम उन्होंने थोड़ा सा लॉन्च किया है after to this way of passport system. इन्होंने ये पहले भी किया था, बट हाल ही में जो अभी के ट्रैवल्स हैं उन्होंने दोबारा से मेंशन किया है ये गाइडलाइंस। तो मैं आपको बता देती हूँ इस ऐप के दौरान आपने क्या क्या करना है और किस बात का ध्यान रखना है ट्रैवल करने से पहले। सो, सबसे पहले आपने ये जो है अपनी ऐप अपने प्री अराइवल की इंफॉर्मेशन देने के लिए डाउनलोड करना है। मतलब ये जब भी आप ये ऐप डाउनलोड करोगे तो आपको अपनी प्री अराइवल जो इन्फॉर्मेशन है उस ऐप के थ्रू सब कुछ अपनी जो आ, कब जाना है, कब की टिकट्स है, जो उसके अंदर असेसमेंट होगी वो डालना है। उसके बाद उन्होंने आ, कहा है अपना क्वारंटीन प्लान उसी ऐप के थ्रू आपने शेयर करना होगा कि आप कहाँ रहने वाले हो, आपकी अकोमोडेशन कहाँ है और उस अब वो जो अकोमोडेशन आप ले रहे हो वो शेयर्ड है या नॉन शेयर्ड है। इसके बाद उन्होंने कहा है कि अपने इमरजेंसी नंबर की एनी how अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो they can contact you, either you can contact them. तो एक इमरजेंसी नंबर इसमें डालना मैंडेटरी है। उसके अलावा इन्होंने कहा है कि 24 आवर्स जो हैं बिफोर आपकी बोर्डिंग से पहले 24 घंटे पहले आपने ये इन्फॉर्मेशन उनको शेयर करनी है। इन शॉर्ट 24 घंटे पहले अपने जाने की खबर आपने Canada गवर्नमेंट को बतानी है। और इसमें ये बात ध्यान रखने वाली है कि जब आप बाहर जाओगे तो इसमें क्या होता है कि कई बार बच्चे ऐप डाउनलोड नहीं करते हैं ये सोच के कि कुछ नहीं है, ये आपको हर्डल आएगा क्योंकि उन्होंने आपकी बोर्डिंग करनी है, चेकिंग करनी है, तो ये देखेंगे आपका। तो उसमें सबसे इन्होंने मेन इन्फॉर्मेशन की है, जो सबसे मेन पॉइंट है इस ऐप का वो है आपकी कोविड नाइन्टीन की सेल्फ असेसमेंट। मतलब जब आप ये इन्फॉर्मेशन भर रहे होगे आपको कौन से सिम्टम्स हैं, कफ है, कोल्ड है, जो भी आपको सिम्टम्स है आपको सेल्फ असेस करके उस ऐप में लिखना है अपने बारे में, ताकि आपको जो बोर्डिंग में है ज़्यादा परेशान ना करें वो या आप परेशान ना हो। मतलब कई बार क्या होता है कि यहाँ से तो ट्रैवल कर जाते हैं और उनको स्टूडेंट्स को इतना फील होने लग जाता है कि अगर इस बोर्डिंग पे हम क्लियर हो गए तो हम वहाँ की बोर्डिंग पे भी क्लियर होंगे। तो कई बार होता है कि दिल्ली तो आप असेस करवा देते हो, बट जब आप वहाँ लैंड लैंड करते हो तो वहाँ आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है। सो, इन्होंने मेनली ये कहा था कि अगर आपकी प्री इन्फॉर्मेशन नहीं होगी तो आपकी बोर्डिंग में बहुत प्रॉब्लम्स आने वाली हैं। और उसके बाद एक और गाइडलाइन किया था उन्होंने, मेन गाइडलाइन किया था, वो ये है कि वहाँ जाकर जो आपकी अकोमोडेशन होगी, जो चौदह दिन का आपका पीरियड होगा जिसमें भी आप रहोगे, आपकी हर दिन की अपडेट आपको देनी है। ये पर्टिकुलर वर्ड्स भी उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि आपकी हर दिन की, कि अगर आपको कफ नहीं भी है तो भी आपने अपडेट करना है। सिर्फ उन्होंने नहीं अपडेट करना है जिनका कुछ है सिम्टम्स, उन्होंने भी अपडेट करना है जो एसिम्टोमेटिक्स हैं। तो आपकी जब ये चौदह दिन की पूरी रिपोर्ट ली जाएगी उसके बाद अब आपकी जो फर्दर असेसमेंट होगी वहाँ शुरू होगी। सो, आज की वीडियो में मैं आपको जो एक मेन अपडेट था वो ये था कि आप अराइव कैन जो आपका ऐप है, एप्लीकेशन है, वो अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड जल्द से जल्द कर लीजिए। और उसके अलावा अपने टू वे पासपोर्ट अगर आपको रिक्वेस्ट आ रही है वो भी आप अपने आप जो है अपडेट लें, इन लाइन रहें। और टू वे पासपोर्ट का जो प्रोसीजर था वो मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको शेयर किया था, बट इन एनी केस अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें गिवन नंबर्स पे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं उन बच्चों को फिर से कहना चाह रही हूँ कि अभी भी जैन इनटेक की कुछ कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ ने सीट अवेल कर रखी है, सीट पेंडिंग्स हैं जिनकी अभी अभी भी पेंडिंग है। तो अगर आप जैन इनटेक के लिए अप्लाई करना चाहते हो बट थ्रू these circumstances जो ये लॉकडाउन के कारण हो रहा है, चाहे वो इंडिया चाहे Canada, आप अप्लाई करने से कतरा रहे हो, तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए। जिन्होंने पहले ए आई पीज़ ली थी और जिन्होंने डेफर करने की गलती नहीं की थी, उनकी क्लासेस ऑलरेडी चल रही है और उनका ऑलमोस्ट सेमेस्टर ख़त्म होने वाला है। तो चाहे आप यहाँ एक सेमेस्टर यहाँ एक सेमेस्टर ऑनलाइन कर लीजिए, चाहे वहाँ एक सेमेस्टर ऑनलाइन कर लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको फिर भी पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा जो है वो मिलेगा ही मिलेगा। तो मैंने इसका बेनिफिट भी बताया था कि अगर आप यहाँ पढ़ते हो, ऑनलाइन क्लासेस लेते हो, तो आपका फ़ायदा है, क्योंकि आपको कोई साइड बाय साइड जॉब करने की टेंशन नहीं है। जैसे वहाँ अभी लॉकडाउन हो चुका है तो उनको जॉब्स नहीं मिल रही, उनके एक्सपेंडिचर्स नहीं निकल रहे, तो यहाँ बैठ के आपकी क्लासेस भी हो रही है और उल्टा आप अपने घर पे भी हो। और इसका जो बेनिफिट है, जो बच्चे जाते हैं वो पी एस डब्ल्यू के लिए जाते हैं और वो आपको मिलेगा ही मिलेगा, चाहे आप यहाँ कर रहे हो चाहे वहाँ कर रहे हो। सो जो बच्चे डेफर करने की सोच रहे हैं या कर चुके हैं या अभी अप्लाई ही नहीं कर रहे हैं, please do not waste your time. जो आप यहाँ कर सकते हो वो ही आप वहाँ कर सकते हो, कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, क्योंकि वहाँ भी अभी कैंपस ऑन नहीं हुआ है। सो ये तो थी बातें आज की आपकी न्यू अपडेट की, पासपोर्ट रिक्वेस्ट की और जैन इनटेक की। अगर इसके अलावा अगर आपको कोई प्रॉब्लम और भी है या कोई और क्वेरीज करनी है तो आप बिना हिचकिचाए हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं या हमें वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री। Thank you.